सपने एक रहस्यमई और रोचक दुनिया का हिस्सा होते हैं जो हमारे मन और आत्मा की गहराईयों से जुड़े होते हैं सपनों का मतलब और प्रभाव समय समय पर विभिन संस्कृतियों और धार्मिक मान्यताओं के आधार पर बदल सकता है जब हम सपने में पूजा पाठ, मंदिर या भगवान को देखते हैं तो इसका मतलब आपके आत्मिक जीवन में एक आध्यात्मिक अध्यात्मिक बदलाव का संकेत हो सकता है यह दिखा सकता है कि आपकी आत्मा में शांती, ध्यान और सांत्वना की खोज हो रही है यह आपके जीवन में धार्मिक और आध्यात्मिक मान्यताओं का महत्वपून हिस्सा हो सकता है और आपको आध्यात्मिक दिशा में गुडी तरह से आगे बढ़ने के लिए प्रेरित कर सकता है हालांकी सपनों का व्याख्यान हमेशा व्यक्ति के व्यक्तिगत अनुभव और सांस्कृतिक प्राथमिक्ताओं पर निरभर करता है और इसका कोई निष्चित वैज्ञानिक साबित प्रमान नहीं होता स्वपन शास्त्र के अनुसार, जब कोई व्यक्ति सपने में सिंह पर सवारमा दुर्गा को देखता है, तो इसे एक शुब संकेत माना जा सकता है यह सपना दर्शाता है कि व्यक्ति के जीवन में सकारात्मत परिवर्तन और सुक्षांती के संकेत हो सकते हैं इसका मतलब हो सकता है कि उनकी मांगलिक्ता बढ़ जाएगी और समस्याओं का समाधान होगा हालांकि सपनों का व्याख्यान स्वभाव से सुबजेक्टिव होता है और इसका कोई वैज्यानिक प्रमान नहीं होता लोग इन्हें आपके जीवन के आगामी परिप्रेट्षे की और एक संकेट मानते हैं स्वपन शास्त्र के अनुसार जब कोई व्यक्ति सपने मेमा लक्ष्मी को देखता है जो कमल के पुष्पर विराजमान है तो यह एक बड़ी शुग संकेट हो सकता है इसका मतलब हो सकता है कि धन की प्राप्ती की उम्मीद है और आपके जीवन में आर्थिक सुख की और एक सकारात्मक बदलाव हो सकता है यह सपना आपके आर्थिक स्थिती में सुधार के संकेट के रूप में देखा जा सकता है और व्यापार या निवेश में सफलता की उम्मीद हो सकती है फिर भी यदि सपने के व्याख्यान को व्यक्तिगत और सांस्कृतिक प्राथमिक्ताओं के साथ देखा जाता है तो इसका कोई वैज्यानिक प्रमान नहीं होता और यह आपके व्यक्तिगत विश्वासो और धार्मिक मान्यताओं पर निर्भर करेगा